Ji, let's ask the question to Mr. Verka.
देखिए Raj Kumar Verka जी कांग्रेस पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्हीं से बात करते हैं। वेरका जी, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से 26 जनवरी को जो वहां पर अटैक हुआ लाल किले पर, उसका ये जो है वो आरोपी है, इसके ऊपर दिल्ली पुलिस ने एक लाख रुपए का इनाम रखा है, क्या कहना चाहेंगे, खुलेआम वहां पर बैठा है?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये उन्हीं का ही आदमी है और बीजेपी ने ही इन्हें शेल्टर किया था और दिल्ली पुलिस का ये हीरो है, चाहे दीप सिद्धू है चाहे लखा सिधाना है, इनको 22 बैरियर गुजरने का मौका किसने दिया था उस दिन? 22 बैरियर निकल करके ये लाल किले तक किसने पहुंचाया था इन्हें, और वहां पे किसने ये वहां झंडा लहराने की इजाज़त दे दी थी? और ये स्पष्ट तौर पे आ रहा है कि ये जो आदमी है वो ये सब लोग बीजेपी के लोग हैं। और इसमें जहां तक सवाल इस बात का है कि पंजाब पुलिस को या पंजाब सरकार को ये वांटेड नहीं है। अगर दिल्ली पुलिस को ये वांटेड है तो हमारे पास वो सम्मन या वारंट लेकर के आ जाएं तो हम कानूनी तौर पे उनकी मदद करेंगे। इस स्थिति में क्योंकि आज वो मंच पे पहुंचा हुआ है, हमारे पास कोई वारंट नहीं है, हमारे पास कोई सम्मन नहीं है, हमारे पास कोई जानकारी नहीं है, तो किस आधार पर उन्हें हम अरेस्ट करें?
सर, कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं पंजाब के अंदर जिस तरह से कांग्रेस की सरकार है और लखा सिधाना यहाँ पर खुलेआम जिस तरह से घूम रहा है, कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से उसको शह दी जा रही है यहाँ पर आने की, क्योंकि पंजाब पुलिस जो है वो उस, उसको कहीं भी किसी भी तरह से अरेस्ट नहीं कर रही है।
मैंने आपको ये कहा कि भैया मेरे हमारे पास कोई वारंट है ही नहीं, हमारे पास कोई सम्मन है नहीं, तो हम अगर हमें कोई वांटेड है दिल्ली में बैठा हुआ व्यक्ति, तो यहाँ से हमारी पुलिस जाती है, कंसर्न पुलिस स्टेशन में जाते हैं हम लोग, वहाँ जा कर के हम अपना समनिंग, अपना वारंट कंसर्न पुलिस को कहते हैं कि फलां आदमी हमें वांटेड है, फलां आदमी हमें अरेस्ट करना है। वहाँ की पुलिस स्टेट पुलिस की मदद करती है और उसको अरेस्ट करते हैं। अगर उनको चाहिए, उनको वांटेड है तो वो आ जाएं, और जहां तक कानून के दायरे में रहकर हम हम मदद कर सकते हैं, पंजाब सरकार, पंजाब पुलिस जरूर मदद करेगी।
सर, ये जो है वो आरोपी है 26 जनवरी का लखा सिधाना और दीप सिद्धू, दीप सिद्धू पुलिस पकड़ चुकी है। और जिस तरह से आज ये रैली की जा रही है, संयुक्त किसान मोर्चा जो है उसका ये कहना है कि उनका इसके साथ किसान आंदोलन का कोई लेना देना नहीं है, फिर भी ये रैली हो रही है, क्या कहना चाहेंगे, किसान आंदोलन किस तरफ जा रहा है?
देखो, मैं समझता हूं कि आ, ये अलग अलग गुट हैं, अलग अलग ग्रुप हैं, और संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि इस रैली से हमारा कोई वास्ता नहीं है, लेकिन डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में कोई भी व्यक्ति अगर कोई किसी के हक में या किसी के खिलाफ अपनी बात कहना चाहता है कि लोकतंत्र है, हम किसी को मना नहीं कर सकते।
सर, आपको क्या लगता है कि जिस तरह से किसान आंदोलन में पहले से कहा जा रहा है कि अब स्टेज पर भी देखा जा रहा है कि दल खालसा रेडिकल ग्रुप्स जो हैं वो स्टेज के ऊपर बैठे हैं, जिस तरह से पहले से ये बात केंद्र सरकार द्वारा कही जा रही है कि किसान आंदोलन के अंदर जो है वो रेडिकल ग्रुप्स जो हैं वो मिल गए हैं और इस आंदोलन को दूसरी तरफ लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको किस तरह देखते हैं?
देखो, मैं क्या कह रहा हूँ कि ये देखिए, यहाँ तक यहाँ कोई लॉ एंड ऑर्डर की समस्या पैदा हो गई तो पंजाब सरकार, पंजाब पुलिस का काम है कि हम उसको देखेंगे, हम उस पर कार्रवाई भी करेंगे। और जहाँ तक सवाल इस बात का है कि जो व्यक्ति वहाँ बैठे हुए हैं, मैंने आपको ये कहा है कि वो हमें वांटेड नहीं है, कानून को वांटेड नहीं है, उनके खिलाफ कोई एफ I R नहीं है, उनके खिलाफ कोई वारंट नहीं, तो हम क्या कार्रवाई करें, यही बात है।
सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे, मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूं कि जिस तरह से रेडिकल ग्रुप्स यहां पर किसान आंदोलन में अभी स्टेज के ऊपर भी लोग दल, दल खालसा के लखा सिधाना के साथ बैठे हैं, आपको क्या लगता है कि आंदोलन किसी और तरफ जा रहा है? किसान आंदोलन को जिस तरह से पहले कहा जा रहा है कि रेडिकल ग्रुप्स उसमें मिल गए हैं, तो कहीं आंदोलन अब इन्होंने कैप्चर कर लिया है?
देखो, मैंने क्या कहा कि ये आंदोलन का संबंध नहीं है। मैंने कहा कि सब लोग मिलकर के अलग-अलग भाषा, अलग-अलग बोली बोलते हैं। कोई अपने फ़ायदे के लिए बोलता है, कोई विदेशी ताकतों के इशारे पे बोलता है, ये अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ तक आ, सरकारों का काम होता है, कानून का काम होता है, तो कानून अपने दायरे में रहकर ही बात करता है, कानून अपने दायरे में रहकर ही कार्रवाई करता है। और मैं समझता हूँ कि मैं एक राय इन लोगों को भी देना चाहता हूँ कि अगर बाय the वे मैं कह रहा हूँ कि ये वांटेड है और उन्हें इस तरह से के कट नहीं करने चाहिए, इस तरह से कट करके लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा होती है, स्थिति पैदा होती है, कानूनी हालात बिगड़ सकते हैं, स्टेट के हालात बिगड़ सकते हैं, पंजाब के हालात बिगड़ सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि हमारी एजेंसियां इस पे पूरी तरह निगराह निगाह रखे हुए हैं। अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर की पोजीशन होगी या या उनके खिलाफ कोई कानून के खिलाफ ये बात करेंगे तो हम कार्रवाई भी करेंगे।
तो निरंजन सर, ये Raj Kumar Verka जी जो कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन है पंजाब के और एमएलए भी हैं, उनका ये कहना है कि अगर पंजाब के अंदर जिस तरह से ये रैली की जा रही है, जो राइटर है 26 जनवरी का, उसके द्वारा अगर वहां पर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति पैदा होती है तो पंजाब सरकार जरूर एक्शन लेगी। और उनका यह भी कहना है कि कहीं ना कहीं लखा सिधाना पंजाब सरकार या पंजाब पुलिस द्वारा वांटेड नहीं है, दिल्ली पुलिस अगर इनसे मदद मांगती है तो यह मदद देने के लिए तैयार है।
ये थोड़ा उनको ईपी आपका जो ईपी है, ईपी दीजिए उनको और उनको पूछिए कि ये जो दंगाई है, he's a, he's a rioter.
Over to studio.
Let's ask him, let's ask him, uh, let's ask him why is the Congress shielding a rioter? Because he was seen at the Red Fort. क्या Red Fort, Red Fort rioter को शील्ड कर रही है कांग्रेस पार्टी? पूछ लीजिए उनको।
सर, कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी जो है वो इस जिस तरह से 26 जनवरी पे लाल किले पे ये देखा गया था, उसके बाद दिल्ली पुलिस ने मामला दर्ज किया है और एक लाख रुपए इसके ऊपर जो है वो इनाम भी रखा गया है। कहीं ना कहीं कांग्रेस की सरकार है पंजाब के अंदर, कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं इसको बचाने की कोशिश कर रही है। आप
नहीं नहीं नहीं, हम बिल्कुल नहीं बचाएंगे। मैंने आपको कहा है कि बहुत सी स्टेटों में लोग होते हैं जिसे हमारी जो पुलिस को वांटेड है, तो हम वहाँ समन लेके जाते हैं, वहाँ वारंट लेके जाते हैं। वो भी आ जाएं यहाँ वारंट लेकर के, उनको वांटेड है तो हम उनकी मदद करेंगे और कानून अपना काम करेगा ही।
आ, उनका ये कहना है कि आ, आ, वेरका साहब का आपने सुना कि आ, अगर आ, जो लखा सिधाना है दिल्ली पुलिस के अगर उनके पास आती है मदद मांगने के लिए वारंट लेकर, तो पंजाब पुलिस उसको बचाने की कोशिश नहीं करेगी। पंजाब पुलिस उस दिल्ली पुलिस का साथ देगी और लखा सिधाना को अगर दिल्ली पुलिस उनके पास आती है तो वो उसको पकड़ा जाएगा।